स्क्पी सेवन यूज बिहार श्रीफ नाबालिक छात्रा से दुशकर मामले में नवादा के विधायक राज बलब यादव को पतना कोट के विशेश जाच परशुराम सिंग यादव ने शुक्रवार को उमे कैद की सजा सुनाया साथ ही पीड़ता को नवादा स्थित राजा बलब के आवास पर पहुँचाने वाली मा बिटी राधा देवी और सुलेखा को मा री को भी उम्रकैद की सजा सुनाई गई इन तीनों को आईपीसी की दारा 376 और पॉसको की दारा 4 एवं 17 के तहट उम्रकैद की सजा सुनाई गई साथ ही जहां राजा बलब पर 50,000 रुपे वर 10,000 रुपे जुर्माना लगाया गया वहीं सुलेखा वराधा पर 20,000 रुपे जुर्माना लगाया गया कोटने सुलेखा वराधा देवी को अनेतिक व्यापार अधिनियम की धारा 4 एवं 5 के तहट 10-10 साल कैद की भी सजा सुनाई साथ ही 10-10,000 रुपे का जुर्माना लगाया गया सभी सजाएं साथ साथ चलेंगी जुर्माने की राशी जमा नहीं करने पर जहां राजा बलब को 6 माह वहीं सुलेखा वराधा देवी को 33 माह पिरेक तक एद की सजा भूगतनी होगी इसके अलावा तीन अन्य दोशियों चोटी कुमारी, टिनी कुमारी वसंदीब सुमन को IPC की धारत 366 पी के लिए 10-10 साल कैद वर 10-10,000 रुपे जुर्माना देह व्या पार अधिनियम की धारा चार एवं पांच के तहत 10-10 साल कैद की सजा और अप्राधिक्षजी अंत्र अचने के लिए 10-10 साल कैद वर 10-10,000 रूप ये जुर्माना की सजा सुनाए सभी सजाएं साथ साथ चलेंगी जुर्माने की राशी नहीं जमा करने पर 3-3 माह की अतिरिक्त कैद की सजा भुगतनी होगी इन सभी को कोट ने 15 दिसंबर को दोशी करार दिया गया था और सजा की गवाही इस मामले में विशेश जाच पर शुराम सिंग्यादव ने आरोप पत्र पर दोनों पक्षों की सुनवाई के बाद फैसले को सुरक्षत रख लिया था दोनों पक्षों के करीब 4 माह तक गवाही हुई थी इस दौरान अभ्योजिन पक्ष की ओर से 22 जब की बचा पक्ष की ओर से 15 गवाहँ ने कोट में गवाही दी थी गवाही बyiحार शुरीफ सिफ़ कोट में इडी जे बन में हुई थी इसके बाद इस मामले को पटना कोट म स्थानां तरित कर दिया गया विशेश अदालत में भेजे गए थे सभी रिकॉर्ड दुशकर्म मामले में 15 सितंबर 2016 को बिहार शरीफ कोर्ट में गवाही शुरू हुई थी लेकिन सुप्रीम कोर्ट के आदेश एवं कोर्ट गठित करने के बाद इस मामले से समबंदित सभी रिकॉर्ड पटना की विशेश अदालत को भेज दिये गए थे बिहार शरीफ जेल से बैयूर जेल ट्रॉंसफर बिहार शरीफ जेल में बंदी के दौरान विधायक पर अन्या बंदियों को भोज देने का आरोप लगा था इस मामले का भंडा फोर्ड होने के बाद ततकाली लेकिन जेल समेट काई पुलिस कर्मियों पर गास भी गरी थी तब जेल में बंद रहने के दौरान पिता की मृतिव के बाद पेरोल पर राजबलब नवादा पहुँचे थे लेकिन इसके बाद उन्हें बिहार शरीफ जेल से पटना बेयूर जेल ट्रॉंसफर कर दिया गय था बत्रे पार्टी के बहाने अपने आवास पर बुलवाया शराब पी फिर किया दुशकर्म पीड़ता बिहार शरीफ में किराय के मकान में रहकर पढ़ाई कर रही थी 6 फरवरी 2016 की शाम में बर्थडे पार्टी में चलने की बात कहकर सुलेखा देवी वह उसकी मा राधा देवी उसे राजा बलब पानवादा के पत्रा इंगलिश स्थिप मकान में लेकर चली गई पीड़ता के अनुसार वहां सुलेखा ने राजा बलब के साथ शराब पी पीड़ता को भी जबरन शराब पिलाने का प्रयास किया गया इसके बाद राजबलब के बॉडी गर्ड ने पीड़ता को कमरे में धखेल दिया इसके बाद वहाँ पीड़ता के साथ दुशकर्म हुआ पीड़ता एवं उनके परिजनों के बयान पर इस मामले में बिहार शरीफ महिला थाने में 9 फर्वरी 2016 को प्राथमे की दर्ज की गई थी इस मामले में 20 अप्रेल 2016 को आरोप पत्त दायर हुआ अदालत ने सभी आरोपितों के विरुद 6 सितंबर 2016 को आरोप कठिट कर दिया राजसरकार की अपील पर सुप्रीम कोर्ट ने जमानत रद की थी हाई कोर्ट ने इस मामले में 30 सितंबर को राजबलब को जमानत दे दी थी इसके खिलाफ राज्य सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में अपील की थी इस पर सुनवाई के बाद शीर्श अदालत ने राजबलब प्रसाद को हाई कोर्ट से मिली जमानत को रद कर दिया था जिसके बाद उसको दोबारा सरहंद करना पड़ा था राजबलब की जाएगी विधायकी प्रावधान के अनुसार उम्रकैद की सजा होने के बाद अब राजबलब की विधायकी रद हो जाएगी इसके पहले विधायक इलियास हुसेन की इलकत्रा घोटाले में और एक अन्या मामले में राम नरेश यादव को दोशी करार दिये जाने के बाद उनकी सदस्यता समाप्त कर दी गई है पहले मौजूदा विधायक जिन्हें रेप मामले में सजा राज बलब प्रसाद बिहार के पहले ऐसे विधायक हैं जिन्हें पदपर रहते हुए रेप मामले में सजा सुनाई गई इससे पहले नब्बे के दशक में विधायक योगेंद्र सरकार पर रिपका आरोप लगा था लेकिन सजा उन्हें तब सुनाई गई जब वे पूर्व हो गए